Hey guys, good morning all of you. Myself Sweta. Dear students, today we will study third class of English. Now start our class. Dear students, आज मैं क्लास थ्री के लिए वीडियो लेकर आई हूँ और क्लास थ्री का जो थर्ड चैप्टर था आप लोग का वो मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ और थर्ड चैप्टर का नेम था द गोल्डन टच। वो किंग जो थे, किंग मिदास, वो जो भी चीज़ को टच करते थे तो क्या हो जाता था, वो गोल्ड का यानी कि सोने का हो जाता था। तो वो तो मैं स्टोरी कंप्लीट करा चुकी हूँ चैप्टर थ्री और आज मैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेके आई हूँ। तो आइए स्टूडेंट्स, हम लोग अपना आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। ए है tick the correct option, correct option को यानी जो सही होगा, जो ट्रू होगा, जो राइट होगा उसको क्या करना है, टिक करना है। ए वन नंबर है he was a very dash king. तो किंग मिदास जो थे वो कैसे किंग थे, तो वो काफ़ी रिच किंग थे। टू हो जाएगा the old man was actually dash god. Old man जो थे, जो बूढ़े व्यक्ति थे, वो कैसे गॉड थे, तो फॉरेस्ट गॉड। थर्ड हो जाएगा he touch the fruit, the cake, the glass of dash, everything turn into gold. जो किंग मिदास थे वो जो भी चीज़ को टच करते थे, चाहे वो फ्रूट हो या केक हो या ग्लास ऑफ डैश यानी वाटर, ग्लास ऑफ वाटर, पानी के ग्लास को भी वो टच करते थे पानी पीने के लिए भी, तो वो क्या हो जाता था, वो गोल्ड का हो जाता था यानी सोने का। बी है tick the right and cross the wrong statement. Statement है, कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, जो राइट होगा यानी जो ट्रू होगा, जो सेंटेंसेस सही है उसको टिक करना है, जो गलत है उसको, जो रॉन्ग है उसको क्रॉस कर देना है। तो ए है he saw an elderly man asleep among the tree. जो काफ़ी जो बुजुर्ग व्यक्ति थे वो कहाँ सोए थे, कहाँ थे, अमोंग द ट्री, नो वो अमोंग द फ्लावर, वो फ्लावर के पास में थे, तो ये क्रॉस कर देना है। टू है he went round his palace and glee turned all he could to gold. वो जो भी चीज, जो किंग मिदास थे वो ग्ली मीन्स क्या होता है, तो गे, ग्ली मीन्स गे यानी कि जो खुशी, काफ़ी वो खुश थे। तो खुशी से वो क्या कर रहे थे, वो अपने पैलेस यानी महल के चारों तरफ घूम रहे थे। क्यों ज़्यादा खुश थे, क्योंकि वो सोच रहे थे कि अब मैं जो भी चीज़ को टच करूंगा तो वो क्या हो जाएगा, सोने का हो जाएगा। थर्ड है he was very hungry but he could not drink and eat gold. Third है कि वो काफ़ी हंग्री थे, वो बहुत भूखे थे, लेकिन वो जो भी चीज़ को टच करते तो क्या हो जाता था, गोल्ड का हो जाता था। तो वो गोल्ड के, गोल्ड को ना पी सकते थे ना खा सकते थे। तो ये आप लोग का टिक हो जाएगा, टिक करना है, राइट है ऑप्शन। फोर है he is only child has turned into a fairy. उनकी एकमात्र एक उनकी इकलौती बेटी थी जो क्या चीज़ में चेंज हो गई थी, फेयरी मीन्स परी, तो नो परी में थोड़े ना बदली थी वो, क्या चीज़ में टर्न हुई थी, वो एक गोल्ड में टर्न हुई थी, गोल्डन स्टैचू में। तो ये क्रॉस करना है इसको, रॉन्ग है इसलिए।
अब हम लोग सी नंबर देखेंगे। सी नंबर में क्या है? Fill in the blanks, fill in the blanks with suitable words. ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे फॉरगिवनेस का स्पेलिंग मिस्टेक था तो मैं यहाँ पे इसको ठीक कर दी हूँ। F O R G I V N double S दिया हुआ था, जबकि यहाँ पे एन ई एस होता है, तो मैं यहाँ पे इसको करेक्ट करके यहाँ पे ऊपर मैं लिख दी हूँ। ठीक है, तो आइए हम लोग सी नंबर स्टार्ट करते हैं। वन है, सी का वन है, King Midas let him go without dash. King Midas जो थे, मिदास नाम है उनका नाम था। किंग मिदास जो थे वो क्या सोचे कि क्या मैं इसे आज बिना without punishment means, punishment means क्या होता है, दंड देना, मैं आज इसे बिना दंड दिए ही जाने दूंगा। किसको? वो जो बूढ़े जो थे ना, वो जो काफ़ी बुजुर्ग थे, तो वो कौन थे? फॉरेस्ट गॉड थे। तो उनको देख करके किंग मिदास को उन पे मया आ गया, उन पे दया आ गया। ठीक है, इसलिए वो सोचे कि मैं आज इन्हें पनिश नहीं करूँगा, इस इन्हें मैं ऐसे ही आज जाने दूंगा। टू नंबर है, this would clearly make him the dash man in the world. वो ऐसा क्या, वो कैसा वो सोचते थे, कैसा वो चाहते थे हमेशा, उनके मन में क्या बैठ गया था उनके दिमाग में कि वो जो है वो किंग मिदास जो है वो वर्ल्ड के सबसे रिचेस्ट मैन है। थर्ड है, the king dash his head and started crying. जब किंग मिदास कुछ भी, कोई भी चीज़ को जब वो टच करते थे तो वो गोल्ड का हो जाता था, ना वो खा सकते थे ना पी सकते थे, कोई भी चीज़ को पानी तक वो नहीं पी सकते थे। और लास्ट में क्या हुआ कि उनकी एकमात्र जो उनकी इकलौती जो बेटी थी वो जब वो उनके पास दौड़ते हुए आई, जब वो उनके गले लगी तो वो भी एक गोल्डन स्टैचू में चेंज हो गई थी। तो उसके बाद जो किंग मिदास जो थे उन्होंने अपने हेड को क्या किया, bowed his head and started crying, वो रोने लगे। फोर है, the king cried and ask for dash. King जो थे वो रोने लगे और वो क्या चीज़ के लिए बोलने लगे, फॉरगिवनेस, यानी वो माफ़ी मांगने लगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का क्लास हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। मैं जितना भी मल्टीपल चॉइस हम लोग का क्वेश्चन था हम लोग ए बी सी कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग थर्ड क्वेश्चन, सॉरी, अब हम लोग इसका सी तक तो कंप्लीट कर ही चुके हैं। अब जो डी नंबर है वो डी नंबर हम लोग का क्या है, तो क्वेश्चन आंसर है। तो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग अब जब मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगी तो नेक्स्ट वीडियो में मैं क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कराऊंगी, इसका आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तब तक आप लोग ये जितना भी मैं यहाँ पे कराई हूँ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आप लोग अपने बुक में टिक कर लीजिएगा, जिन बच्चों के पास बुक अवेलेबल है, और जिन बच्चों के पास बुक अभी अवेलेबल नहीं है वो कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे और इसे याद भी कर लेंगे। आप लोग का ये होमवर्क रहा कि इसको आप लोग को याद कर लेना है। ठीक है स्टूडेंट्स, हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। और स्टूडेंट्स, आप लोग को जो भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं उसे सॉल्व करूँगी।